Hello everyone, welcome to my YouTube channel. अगर हम हिमाचल प्रदेश के हेल्थ सेक्टर की बात करें तो पिछले दो तीन सालों से जो एनएचएम के अंडर भर्ती रहती है उसको बढ़ावा दिया गया है और जो रेगुलर पोस्टें रहती हैं उनको कम कर दिया है। तो अब जब एनएचएम के अंडर जो भर्तियाँ रहती हैं उनको बढ़ावा दिया तो वहाँ पे कर्मचारी भी बढ़े। तो उसमें ये रहा कि अब जो कर्मचारी हैं तो वो मांग कर रहे हैं कि हमें रेगुलर पॉलिसी दी जाए। लगातार जो है वो मंत्रियों से मिल रहे हैं और अपनी मांग आगे रख रहे हैं कि हमारे लिए पॉलिसी हो। और अभी आपने रिसेंटली एक न्यूज़ देखी थी जिसमें कि सरकार ने कहा कि हमें तीन महीने का समय दीजिए और हम आपके लिए कोई स्थायी नीति लेके आएंगे। और उसके बाद भी लगातार जो है वो जो प्रतिनिधि मंडल है एनएचएम एम्प्लॉयज़ का, वो लगातार मिलते मतलब हर जगह पे जाके वो मिल रहे हैं और अपनी मांग आगे रख रहे हैं। और यहाँ पे उनका कहना है कि मणिपुर सरकार की तर्ज पे जो है वो हिमाचल में हमारे लिए पॉलिसी बनाई जाए। ऐसा नहीं है कि एनएचएम के अंडर जो हिमाचल में एम्प्लॉयज़ सारे काम कर रहे हैं उनके पॉलिसी नहीं है। जो कॉलेज में कैडर में काम कर रहे हैं उनके लिए पॉलिसी है, लेकिन जो हेल्थ सोसाइटीज़ में है उनके लिए कोई पॉलिसी नहीं है। और यहाँ पे जो एड्स कंट्रोल सोसाइटी रहती है उनके लिए भी फ़िलहाल के लिए जो है वो कोई पॉलिसी नहीं है। वो भी अपनी अलग मांग कर रहे हैं कि हमारे लिए पॉलिसी बनाई जाए। तो यही सही समय है और अभी ठीक ठाक प्रेशर बना हुआ है। अगर पॉलिसी अभी नहीं बनी तो कभी नहीं बन पाएगी। और हो सकता है कि अब देख लेते हैं कि एक महीना तो लगभग हो गया, अब दो महीनों के अंदर अंदर क्या एनएचएम एम्प्लॉयज़ के लिए अपडेट निकल के आती है, क्योंकि फ्यूचर में जो है वो हेल्थ डिपार्टमेंट के लिए रेगुलर पोस्टें हमें कम देखने को मिलेंगी और एनएचएम के अंडर जो है वो भर्तियां हमें ज़्यादा देखने को मिलने वाली हैं। तो यहाँ पे अगर पॉलिसी बनती है तो उसमें कंपटीशन भी अच्छा होगा। तो देखते हैं कि यहाँ पे क्या बनता है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।